नमस्ते मैं डॉक्टर चोधरी हूं मैं माराश्टर में प्रैक्टिस करता हूं एक्चुली पांडे सर के वर मेरी मुलाकात करीब 7-8 साथ पहले हो गी थी तो मेरी काफी इच्छा थी कि सर से मिलू कोटा जाओ और सर के साथ काम गूँ लेकिन मेरे कामों में इतना व्यस्त था कि मुझे कभी मतलब फुर्सत नहीं मिली आने की और अभी मही के महिने में थोड़े पेशन्ट मेरे पास कम थे तो मैंने सर का नंबर प्राप्त किया और सर से बात की और सर ने मुझे अलोग कर दिया कि आप आईये हमारे साथ रहिए तो मुझे काफी अच्छा लगा फिर म जैसे प्लैनिंग करके फिर कोटा पहुच गया तो जब कोटा पहुचा राजस्तानी में पहली बार आया था इससे पहले को भी राजस्तान आया नहीं था तो सर ने एक आदमी उनका जो था स्टाप उसे भेज़ दिया था मुझे रिस्यू करने के लिए स्टेशन से तो मैं या पहुचा फिर सर से मुलागात की और सर ने फिर मेरी व्योस्ता कर रखी थी उनके घर में तो भी मुझे कापी अच्छा लगा क्योंकि मैं तो बहुत दूर से आया था परसनली इतना कुछ हमारा जान पहिचान नहीं थी और फिर मैंने तुरंत इक सर के साथ काम करना पहुत अब या क्ल रखी है तो काफी अच्छा लगा और अपना जो यहां का स्टाफ इनका उसकी खास करके तालिप कलना चाहूंगा जितना सर मोटिवीटेट है उतने वो पी मोटिवेटेड है और पेशेंट्स के प्रति उनका व्योवार्द जो आफी शालीं व्योवार ह तो बहुत ही अच्छा मतलब उनका भी और है मैं क्या बता हो भी आप यहां आओगे तो जानोगे तो उनसे भी मैं बहुत कुछ चिछे सिखा और मैं तो खुद डॉक्टर हुआई सर्जन हूँ तो मेरी तरी जो इच्छा है थी जैसे सर यहां पे प्रीमियम सर्जिली कर प्र तो मैं नहीं करता था तो अभी मैं सर से वह सब ग्यान में प्राप्त कर ली है और अभी मैं जल्दी मेरी प्रैक्टिस में सब करने वाला हूँ तो मुझे यह कहना है जो मुझे देख रहे है चाहे आए सर्जन हो या चाहे जंदल पबलिक हो कि आप आए सर से कुछ अगर आ चैसे बड़े बड़े शेरों में वैलेबल लेते तो वह सर्विसे साप पर पूसर यहां दे रहे तो मैं चाहता हूं कि आप ज्यादा से ज्यादा सर्जरी करवाए और केट्रैक्स अर्जरी काफी कॉमन डिसे जगे और लिज़ डिसे तो आजकल कापको जेंज हो गई है मत किसमें से आपकी जो डिपेंड़न से खतम हो सकती है उससे और आप खुद जब यहां आएंगे तभी आपको उनका व्यवार कैसे पता चलेगा उनके स्टाफ का व्यवार कैसे पता चलेगा मैं तो कापी इंप्रेसिव उसर से और चाहता हूं कि आपी बस एक दो चार वैने मैं फिर से मैं आजाओंगा या कोठा कुछ नए आप मिरेट कुद को गरने के लिए धन्यवाद